Hello students, welcome to SK and education. I am Sonu Kumar. So last lecture में हम लोगों ने Distance and Displacement cover किया था और इस लेक्चर में हम लोग uniform motion and non uniform motion cover करने वाले हैं। और मैंने मेरे फर्स्ट लेक्चर में मोशन कवर किया था कि मोशन क्या होता है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है, मोशन एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट कैसे है, वो सब। तो अगर आपको ये वीडियो समझना है कि uniform motion non uniform motion क्या होता है तो आपको मेरा फर्स्ट वीडियो लेक्चर और सेकंड वीडियो लेक्चर देखना पड़ेगा, ठीक है। तो उसको देखकर ज़रूर आना। अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। और इस लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, तो इस लेक्चर में और हम लोग scalar and vector का इंट्रोडक्शन लेने वाले हैं। इंट्रोडक्शन इसलिए क्योंकि आपको ये scalar and vector 11th में कंप्लीट स्टडी करना है। इस टाइम पे आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन लेना है, ठीक है। आप किसी भी बोर्ड से हो, राजस्थान, यूपी, महाराष्ट्र, NCERT, किसी भी बोर्ड से हो, ये आप ही के लिए है, इसको ज़रूर पढ़ना, ठीक है। नोटबुक और पेन लेकर मेरे साथ ज़रूर बैठना। तो चलिए शुरू करते हैं। Uniform motion and non uniform motion क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा कि uniform motion क्या होता है। तो uniform motion समझने से पहले Uniform का मतलब बता सकते हो? तो आप में से कुछ लोग सोचेंगे कि Uniform का मतलब ड्रेस होता है, जो हम लोग कपड़े पहनते हैं वो। हाँ, वो भी होता है, लेकिन ये ज़रूरी तो नहीं कि Uniform का मतलब हर जगह ड्रेस ही हो, ठीक है। तो देखो, उसको समझो कि Uniform का मतलब क्या होता है। अब जब आपको स्कूल लेवल पे बोला गया था कि सबको एक जैसे Uniform पहननी है, तो उस टाइम पे आप क्या करते थे, एक जैसा पहन कर जाते थे ना, एक जैसा, एक समान, एक समान, तो उसको बोलते हैं Uniform. तो हमारे कुछ हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स भी, उनके लिए मैं लिख देता हूँ, uniform motion को क्या बोलते हैं। Uniform motion को बोलते हैं एक समान। एक समान मतलब Uniform, एक समान। और मोशन का मतलब तो आप सभी जानते ही हो, गति, ठीक है, एक समान गति। और Non-uniform motion का मतलब क्या होता है, तो एक समान मतलब एक जैसा, तो Non-uniform मतलब अलग अलग, और अलग अलग को हम लोग हिंदी में बोलते हैं असमान, ठीक है, असमान। और मोशन का मतलब गति, ठीक है। इतना आपको समझा। तो अब uniform motion क्या होता है और Non-uniform motion क्या होता है। देखो, मोशन टू टाइप्स के होते हैं। टू टाइप्स के कौन कौन से, वो कितने टाइम में कितना डिस्टेंस कवर करते हैं उसके ऊपर ये डिपेंड करता है। तो देखो, मैं इसको लिख देता हूँ, आप लोग को समझ जाएगा, ध्यान से देखिएगा। Uniform motion मतलब क्या, एक ऐसा मोशन जिसमें, इसमें क्या होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है, object covers Equal distance in equal interval of time. Object covers equal distance in equal interval of time. इसका मतलब क्या होता है? तो देखो इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है, मान लो कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो इक्वल डिस्टेंस में, मतलब इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करेगा। इसका मतलब कैसे, जैसे कि मान लो मुझे स्कूल जाना है तो मैं स्कूल जा रहा हूँ। अब स्कूल देखो, मैं अगर मैं लेट हो गया हूँ तो मैं दौड़ दौड़ के जाऊँगा, और अगर मैं अपने टाइम पे हूँ तो मैं धीरे धीरे चल कर जाऊँगा। तो uniform motion कब होगा? जब मैं इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करूँगा। इसका मतलब कि मान लो मैंने 5 मीटर 5 सेकंड में 2 मीटर चला, ठीक है, फिर नेक्स्ट 5 सेकंड में फिर से 2 मीटर चला, फिर नेक्स्ट 5 सेकंड में फिर से 2 मीटर चला, मतलब ऐसे 5-5 सेकंड है वो क्या है, वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम है ना। और जो 2-2 मीटर है वो क्या है, वो इक्वल डिस्टेंस है। तो जब मैं इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करता हूँ, ऐसे मोशन को हम लोग uniform motion बोलते हैं। और Non-uniform motion में क्या होता है, तो Non-uniform motion में जो डिस्टेंस है वो भी अलग अलग हो सकता है और जो टाइम है वो भी अलग अलग हो सकता है। तो इसको मैं लिख देता हूँ, object covers unequal distance in unequal interval of time. ठीक है, object covers unequal distance in unequal interval of time. इसका मतलब क्या होता है कि जो ऑब्जेक्ट होगा वो अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में अनइक्वल डिस्टेंस कवर करेगा। मतलब कि मान लो जिसके मैं चल रहा हूँ तो मैं स्कूल ही जा रहा हूँ, ठीक है, तो मैं दो में मेरे जो स्टार्टिंग के 2 सेकेंड है उन्होंने मैंने 1 मीटर कवर किया, फिर नेक्स्ट 2 सेकंड में मैंने 2 मीटर कवर कर लिया, नेक्स्ट 3 सेकंड में फिर 3 मीटर कवर कर लिया, फिर नेक्स्ट 4 सेकंड में मैंने 10 मीटर कवर कर लिया। समझ रहे हो? तो यहाँ पर जो होगा वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर होगा, और यहाँ पर जो डिस्टेंस हो सकता है वो भी अनइक्वल हो सकता है और जो टाइम हो सकता है वो भी अनइक्वल हो सकता है। अगर मान लो इसमें ये जो डिस्टेंस है वो इक्वल रहा और टाइम अनइक्वल रहा, तो इसका मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर मैं बोल रहा हूँ कि 2 सेकेंड में 2 मीटर, फिर नेक्स्ट 2 सेकेंड में 4 मीटर, फिर नेक्स्ट 2 सेकेंड में 1 मीटर, फिर नेक्स्ट 2 सेकेंड में 5 मीटर। तो देखो आप लोग बोलोगे कि यहाँ पर इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम तो है लेकिन इक्वल डिस्टेंस है क्या? नहीं, तो भी ये Non-uniform motion है। और अगर इसमें कैसा होगा तो इसमें 2 सेकंड में 2 मीटर, नेक्स्ट 2 सेकंड में 2 मीटर, नेक्स्ट 2 सेकंड में 2 मीटर, नेक्स्ट 2 सेकंड में 2 मीटर, मतलब कि इक्वल डिस्टेंस कवर होगा इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। देखो गैप 2-2 सेकंड का ही है, तो आप लोग समझ गए रहेंगे कि uniform motion क्या होता है और Non-uniform motion क्या होता है, ये आप लोग समझ गए रहेंगे। अब इसको आप एक बार नोट कर लीजिए, फिर इसके बाद हम लोग इसे एक अच्छे खासे एग्जाम्पल से समझते हैं। सो आप सब ने उसको नोट कर लिया होगा, अभी मैं इसको रफ कर देता हूँ, ठीक है। अभी देखो हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं, ये एग्जाम्पल लगभग हर बुकों में दिया रहता है। तो देखो दो राइडर है, राइडर है मतलब बाइक चलाने वाले, ठीक है। तो उनका हम लोग उन्होंने मान लो उनमें एक रेसिंग हो रही थी, तो उनके रेसिंग का हम लोगों ने एक एक आवर में वो कितना डिस्टेंस कंप्लीट करते हैं उसका हम लोगों ने एक पूरा नोटिस निकाला, ठीक है। तो वो देख लेते हैं कि वो कितना है। तो देखो मान लेते हैं कि एक यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टाइम, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ राजू, ठीक है, और एक मिनट बस 2 मिनट सिर्फ, इतना बहुत है, ठीक है। ये टाइम लिख देता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे राजू लिख देता हूँ और फिर यहाँ पर मोहन लिख देता हूँ मान लो। तो चलो मैं जल्दी जल्दी लिख देता हूँ। इनका जो रेस है वो सुबह 9 बजे से शुरू हुआ, ठीक है, फिर 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे और ये 1 बज गए। 1 बजे इनका रेस जो है वो ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो जब राजू ने शुरू किया तो उसने स्टार्टिंग के 1 आवर में, मतलब कि यहाँ पर तो वो सिर्फ ऐसे खड़ा ही था ना, उसने कुछ नहीं किया, तो यहाँ पर तो उसका भी ज़ीरो था, यहाँ पर उसका भी ज़ीरो था, कुछ कवर ही नहीं किया ना दोनों ने, दोनों सिर्फ खड़े थे, बाइक को ऐसे बैठकर सिर्फ खड़े थे, इंतज़ार कर रहे थे कब 9 बजेंगे और कब हम लोग अपनी रेस शुरू करेंगे। जैसे ही 9 बजे दोनों ने अपना शुरू किया और 10 बजे, जब 10 बज गए तब देखा गया कि राजू ने कितना डिस्टेंस कवर किया है और मोहन ने कितना डिस्टेंस कवर किया है। तो राजू ने देखा गया कि राजू ने 100 मीटर कवर किया, 100 मीटर, और मोहन का देखा गया मोहन ने 50 मीटर कवर किया, ठीक है। फिर 11 बजे एक बार फिर से देखा गया तो फिर से पता चला कि जो राजू है उसने 100 मीटर कवर किया और जो मोहन है उसने 70 मीटर कवर किया। 12 बजे देखा गया, 12 बजे भी राजू ने 100 मीटर ही कवर किया और मोहन ने 80 मीटर कवर किया। 1 बज गए, 1 बजे जो है वो राजू ने 100 मीटर ही कवर किया और मोहन ने जो है वो let's say 90 metre cover किया। सो आप लोग समझ गए रहेंगे यहाँ पर इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम है। इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम मतलब देखो 9 से 10 के बीच में कितना घंटा हुआ, 1 घंटा। 9 से 10 के बीच में इसने कितना डिस्टेंस कवर किया राजू ने, 100 मीटर, और मोहन ने 50 मीटर। अब 10 से 11 के बीच में कितना हुआ, 1 घंटा, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, उसमें इसने कितना कवर किया, 100 मीटर ना, फिर से 100 मीटर चला। अगर आप लोग को ऐसा लग रहा है कि ये कैसे मतलब 100 फिर 100, ये फिर से 100 100 100 100 हर वो एक एक घंटे में 100 100 अपना जो है वो डिस्टेंस कवर करते जा रहा है, 100 100 मीटर, ठीक है। और मोहन जो है वो मोहन नेक्स्ट 1 our में 70 मीटर कवर किया, और जो एक उसके अगले घंटे में 100 मीटर, फिर 80 मीटर, एक उसके अगले एक घंटे में 100 मीटर, और फिर उसके अगले एक घंटे में ये 90 मीटर। तो अब आप लोग को ये समझ गया होगा कि uniform motion क्या होता है और Non-uniform motion क्या होता है। अब ये तो एक रफली पैटर्न मैंने आप लोग को दे दिया है कि ऐसा कुछ होता है। अब एक्चुअल में क्या होता है, मतलब हमारी जो डेली लाइफ है उसमें क्या होता है, ठीक है। तो एक बार आप ये जो बॉक्स है इसको एक बार ड्रॉ कर लीजिए, इसको एक बार लिख लीजिए, मैं आपको कुछ देर में बस बताता हूँ। अच्छा, आप लोगों ने वो नोट कर लिया होगा। अब मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। आप लोग मुझे ये बताओ कि जनरली हम लोग कौन सा मोशन करते हैं डेली लाइफ में, हम लोग कौन सा मोशन करते हैं, uniform motion करते हैं कि Non-uniform motion? तो देखो हम लोग कभी भी ऐसा जो टाइम रहता है उस पर कभी कुछ नहीं करते हैं, मतलब हम लोग इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम ना ही तो देखते हैं, ना ही हम इक्वल डिस्टेंस देखते हैं। तो जनरली हम लोग Non-uniform motion करते हैं, ठीक है, Non-uniform motion हम लोग करते हैं। तो uniform motion क्या होता है, तो देखो आप लोगों ने घड़ी देखा रहेगा, क्लॉक, कोई भी क्लॉक ले लो, वॉल क्लॉक, रिस्ट क्लॉक, ठीक है। तो अपने को घड़ी देखा रहेगा। अब आप लोगों ने घड़ी में देखा रहेगा कि वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करती है। उसने कभी ऐसा किया है कि वो एक घंटे में देखो अभी एक घंटा हुआ तो वो 1 से 2 पर ही जाएगी। कभी ऐसा हुआ है कि नेक्स्ट एक घंटे में वो 2 पर गई, फिर 2 से सीधा 5 पर चली गई? ऐसा घड़ी ने कभी नहीं किया। इसका मतलब क्या है कि जो घड़ी है वो uniform motion करती है। और कहाँ हम लोग को uniform motion देखने को मिलता है, तो आप लोगों को ये पता है कि जो सन है वो फिक्स है और उसके चारों तरफ जो अर्थ है वो रिवोल्यूशन कर रही है, तो वो भी एक फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम में होता है। आपने देखा रहेगा ना कि साल में 365 डेज होते हैं, 365 डेज, और जो अर्थ है, अर्थ को सन का पूरा एक राउंड मारने में 365 डेज ही 5 डेज ही तो लगते हैं, ठीक है। तो वो भी क्या है, वो भी एक uniform motion का एग्जाम्पल है। अब uniform motion क्या होता है और Non-uniform motion क्या होता है ये आप लोग समझ गए हो। तो इसके बाद मतलब कि हम लोग इसका ग्राफ भी देखेंगे, लेकिन ग्राफ इसमें नहीं देखेंगे। ग्राफ हम लोग जो है वो बाकी सारे ग्राफ जो हैं डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, वेलोसिटी वो सारे भी पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम लोग सारे ग्राफ भी देखेंगे uniform motion के और Non-uniform motion के। तो आप लोग को I hope uniform motion और Non-uniform motion समझ आ गया होगा। तो चलिए अभी हम लोग scalar and vector शुरू करते हैं। वैसे तो मैंने बोल दिया था कि हम लोग scalar and vector पढ़ते हैं, लेकिन scalar and vector पढ़ने से पहले आप लोग को फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है उसके बारे में पता होना चाहिए। तो फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है, तो देखो फिजिकल क्वांटिटी को हिंदी में बोलते हैं भौतिक राशि, ठीक है, भौतिक राशि। अब फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है, तो देखो मैं उसको लिख देता हूँ, those quantities which can be measured, those quantities which can be measured, मतलब ऐसी क्वांटिटीज जिनको हम मेज़र कर सकते हैं। हम मेज़र कर सकते हैं मतलब माप सकते हैं। जैसे कि अगर मैं आप लोग जब भी जाते रहेंगे दुकान पे जाते रहेंगे चावल लेने के लिए, राइस, ठीक है, तो जब भी दुकान पर आप लोग चावल लेने के लिए जाते रहेंगे तो आप लोग दुकानदार को क्या बोलते रहेंगे कि मुझे 5 किलोग्राम चावल दे दो, मुझे 2 किलोग्राम चावल दे दो। तो आप लोग जो चावल ले रहे हो उसमें आप लोग क्या माप रहे हो बताओ? उसमें आप लोग उसका वेट मेज़र कर रहे हो ना, आप उसका वेट माप रहे हो कि मुझे 5 किलोग्राम चावल दे दो, मुझे 2 किलोग्राम चावल दे दो, तो वहाँ पर आप लोग उसका वेट मेज़र कर रहे हो। तो वहाँ पर जो है ये जो वेट है, इसके हम लोग एग्जाम्पल भी ले लेते हैं। जो वेट है वो आपका फिजिकल क्वांटिटी है, ठीक है। उसके बाद और कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है, तो देखो मैंने आप लोग को बोला कि राहुल 200 मीटर दौड़ा, तो 200 मीटर आपने क्या बताया है, 200 मीटर उसने कितना डिस्टेंस कवर किया वही बताया ना। तो डिस्टेंस भी क्या है, एक फिजिकल क्वांटिटी है। क्यों फिजिकल क्वांटिटी है? क्योंकि उसको हम लोग मेज़र कर सकते हैं। अब उसको मेज़र किस में कर सकते हैं, तो उसको मेज़र हम लोग मीटर में कर रहे हैं। तो जो डिस्टेंस होगा, डिस्टेंस वो भी क्या होगा, वो भी फिजिकल क्वांटिटी होगा। जो डिस्टेंस होगा वो भी फिजिकल क्वांटिटी होगा। इसके बाद और क्या, डिस्प्लेसमेंट को भी हम लोग मेज़र कर सकते हैं।
डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। उसके बाद मास को भी हम लोग मेजर कर सकते हैं। मास और वेट एक ही होता है, ये अलग अलग भी होता है, लेकिन ये आप लोग बाद में सीखेंगे। अभी के लिए समझ कर रखो कि वेट और मास एक ही होता है। फिर उसके बाद स्पीड एंड वेलोसिटी, इसको हमें भी पढ़ना है, स्पीड वेलोसिटी, ठीक है। इसके बाद एक्सेलरेशन होता है, डेंसिटी होता है, प्रेशर होता है, फोर्स होता है। ऐसे बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज हैं। अगर मैं लिखने जाऊंगा तो ये बोर्ड पूरा भर जाएगा, लेकिन फिजिकल क्वांटिटीज ख़त्म नहीं होंगी, ऐसा है, ठीक है। तो अभी नॉर्मली ऐसे सिर्फ एक इंट्रोडक्शन लेकर रखो कि फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है। ऐसी क्वांटिटीज़ जिनको हम मेज़र कर सकते हैं, तो मेज़र किस किस को कर सकते हैं, वेट को कर सकते हैं, distance, displacement, mass, speed, velocity, acceleration, density, pressure, force, इन सबको हम लोग क्या कर सकते हैं, इन सबको हम लोग मेजर कर सकते हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग फिजिकल क्वांटिटी बोलते हैं। अब ये जो फिजिकल क्वांटिटी होती है ये दो टाइप की होती है। वो दो टाइप कौन से हैं, वही जो हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं, कौन सा, एक Scalar और एक Vector, ठीक है। तो आप लोग ये फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है इसको भी लिख लीजिए। हम लोग Scalar and vector शुरू करते हैं। फिजिकल क्वांटिटी तो हम लोग ने पढ़ लिया है, अब फिजिकल क्वांटिटी के दो टाइप हैं वो भी पढ़ना है, Scalar और Vector. अब इसको हम लोग Scalar और Vector ना बोलकर इसके अगर हम लोग क्वांटिटी लगा देंगे ना तो भी चलेगा। इसको मैं क्वांटिटी भी लिख देता हूँ, आप लोग को समझ जाएगा। Scalar quantity, vector quantity, ठीक है। Scalar quantity, vector quantity, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं अदिश राशि। राशि मतलब पैसा भी होता है, लेकिन यहाँ पर पैसा नहीं है। Vector क्या होता है, तो Vector होता है सदिश राशि, ठीक है। अच्छा, अब एक बात ध्यान देना, हम लोगों ने किस बेसिस पर इन दोनों को मतलब फिजिकल क्वांटिटी को दो टाइप्स में बांटा है, किस बेसिस पर, मतलब देखो मैं आप लोग को समझाता हूँ कि अगर ट्रायंगल है, ठीक है, मैंने आप लोगों से पूछा कि ट्रायंगल कितने टाइप के होते हैं, तो आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे 6, कुछ का आंसर आएगा 3, ठीक है। तो 6 और 3 क्या है, तो देखो हम लोगों ने उसको दो बेसिस पर बांटा है। एक तो हम लोगों ने ट्रायंगल को दो बेसिस पर बांटा है, एक तो हम लोगों ने उसको एंगल के बेसिस पर बांटा है, ठीक है, और एक उसके साइड के बेसिस पर। एंगल के बेसिस पर कौन सा, वो acute angle triangle, right angle triangle, obtuse angle triangle. Side के बेसिस पर आइसोसेल्स, ठीक है, वो सब। तो वो अपना जो होता है वो ट्रायंगल मतलब किस बेसिस पर हम लोगों ने उसको डिवाइड किया था उसके ऊपर डिपेंड करता है कि हम लोग ट्रायंगल के कौन से टाइप्स पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वैसे ही मैं पूछ रहा हूँ कि हम लोगों ने किस बेसिस पर फिजिकल क्वांटिटी को दो टाइप में डिवाइड किया है। जैसे ट्रायंगल को एंगल के बेसिस पर तीन टाइप में डिवाइड किया है, इसी ट्रायंगल को साइड के बेसिस पर दूसरे तीन टाइप में डिवाइड किया है। तो वही क्वेश्चन है कि फिजिकल क्वांटिटी को किस बेसिस पर Scalar क्वांटिटी और vector क्वांटिटी में ऐसे डिवाइड किया है। तो इसका आंसर सिंपल सा है, वो है डायरेक्शन। डायरेक्शन, दिशा, दिशा, डायरेक्शन, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण, ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ, ठीक है। इसके अलावा भी होती हैं। तो डायरेक्शन मतलब क्या, तो देखो डायरेक्शन पर भी मैं आऊँगा। अभी Scalar क्वांटिटी का मतलब समझो, scalar quantity those quantity which have only magnitude. Magnitude, magnitude क्या होता है, तो इसको हिंदी में बोलते हैं परिमाण। मैग्नीट्यूड का मतलब होता है मात्रा, ठीक है। मैग्नीट्यूड मतलब मात्रा। इसको सिंपल में अगर आप लोग को नहीं समझ आ रहा है तो मैग्नीट्यूड का मतलब होता है नंबर, नंबर, सिर्फ नंबर, उसमें किसी डायरेक्शन की जरूरत नहीं है, ठीक है। Vector क्वांटिटी क्या होता है, तो vector क्वांटिटी होता है those quantity which have magnitude as well as direction. Direction मतलब दिशा। Those quantities which have only magnitude. Only magnitude का मतलब होता है नंबर, और इसमें क्या होता है, इसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ दिशा भी होना ज़रूरी है। इसमें क्या, इसमें हम लोग का सिर्फ मैग्नीट्यूड से काम चल जाएगा, इसमें हम लोग का सिर्फ मैग्नीट्यूड से काम चल जाएगा। और इसमें क्या होता है, तो इसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होना ज़रूरी है। डायरेक्शन से आप लोग क्या समझ रहे हो, अगर आप लोग वो समझ रहे हो कि पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, तो सही समझ रहे हो, वही डायरेक्शन, ठीक है। वो कैसे देखो समझते हैं। अगर आप लोगों ने Distance and Displacement देखा रहेगा तो इसको समझने में आपको बहुत आसानी होने वाली है, और अगर आपने नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। क्योंकि Distance and Displacement का देखो मैं बताता हूँ। जैसे कि मान लो एक ऑब्जेक्ट है, यही वो ऑब्जेक्ट है जिस पर अभी हम लोग को बहुत सारे काम करने हैं, ठीक है। तो यही वो ऑब्जेक्ट है। अब इस ऑब्जेक्ट को डिस्टेंस कवर करना है तो कैसे भी कवर कर सकता है ना। मैंने बोला डिस्टेंस कवर करो तो किस डायरेक्शन में जाएगा, किसी भी डायरेक्शन में, वो इधर ऐसा घूमेगा, फिर नीचे, फिर ऊपर, दाएं बाएं, ऐसा किधर भी जाएगा। क्यों किधर भी जाएगा? क्योंकि मैंने उसको डिस्टेंस कवर करने के लिए बोला है। मैंने उसको क्या बोला है, मैंने उसको बोला है डिस्टेंस कवर करो। तो जब वो डिस्टेंस कवर करने जाएगा तो वो क्या बोलेगा, वो डिस्टेंस कवर करने जाएगा तो वो किधर भी चले जाएगा, ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, दाएं बाएं, किधर, राइट लेफ्ट, किधर भी जाएगा, ठीक है। अप डाउन राइट लेफ्ट किधर भी जाएगा। क्यों किधर भी जाएगा? क्योंकि मैंने उसको डिस्टेंस कवर करने के लिए बोला है, ठीक है। लेकिन अगर मैंने उसको बोला है कि डिस्प्लेसमेंट कवर करो और वो यहां पर है, ठीक है, अगर मैंने उसको बोला कि डिस्प्लेसमेंट कवर करो तो वो क्या बोलेगा, वो मान लो इधर इधर खड़ा है तो वो लेफ्ट में, अब उसको लेफ्ट से राइट जा रहा है, ठीक है, लेफ्ट से राइट जा रहा है, तो वो जब डिस्प्लेसमेंट कवर करने की बात आएगी तो वो लेफ्ट से राइट जा रहा है तो वो लेफ्ट से राइट ही जाएगा। उसके बाद वो अप डाउन किधर भी मुड़ेगा नहीं, मतलब कि नॉर्थ में साउथ में किधर भी मुड़ेगा नहीं। लेकिन डिस्टेंस का कैसा है, अगर ये यहाँ पर है, मैंने इसको बोला लेफ्ट टू राइट जाओ और डिस्टेंस कवर करो, तो वो डिस्टेंस कवर करने के लिए ऐसे जाएगा, फिर वो किधर नॉर्थ में भी जा सकता है, फिर नीचे साउथ में भी जा सकता है, फिर वापस इधर आ सकता है, वो डिस्टेंस कवर करेगा। लेकिन डिस्प्लेसमेंट में ऐसा नहीं है। डिस्प्लेसमेंट में, डिस्प्लेसमेंट आप लोगों ने पढ़ा रहेगा शॉर्टेस्ट एंड स्ट्रेट, मतलब हमेशा स्ट्रेट होगा और हमेशा शॉर्टेस्ट होगा। और आप हम लोगों ने पिछले बार ऐसे एग्जांपल्स भी किए थे जिसमें ये ऑब्जेक्ट था और इसने इतना डिस्टेंस कवर किया था, तो ये पहले गया था फिर वापस आ गया था, तो इसका डिस्टेंस तो था, इसका डिस्टेंस कुछ तो था ना, वो गाड़ी हम लोगों ने ली थी ट्रॉली 200 मीटर, याद है, तो इसका डिस्टेंस कुछ तो था, लेकिन इसने जो इसका जो डिस्प्लेसमेंट था वो जीरो था ना, वो जीरो था। तो देखो डिस्प्लेसमेंट का एक फिक्स डायरेक्शन है या नहीं है, कि अगर मैंने उसको बोला कि उस डायरेक्शन में आपको डिस्प्लेसमेंट करना है तो वो क्या करेगा, वो उसी डायरेक्शन में चलते जाएगा। लेकिन अगर मैंने बोला कि उस डायरेक्शन में डिस्टेंस कवर करना है तो डिस्टेंस कवर करने के लिए वो पहले जाएगा, फिर वो पीछे ऊपर नीचे दाएं बाएं किधर भी मुड़ भी तो सकता है, वो मुड़ भी सकता है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट ऐसा नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट के पास एक फिक्स डायरेक्शन है और जो डिस्टेंस है उसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड है, सिर्फ नंबर है, ठीक है। ये मैं आप लोग को क्या बोल रहा हूँ, तो देखो अभी मैं बताता हूँ, ये आप लोग को समझ गया रहेगा कि Distance and Displacement, ठीक है।
अब देखना, ये आप लोग को समझा। अब देखो, अब जब भी हम लोग लिखेंगे कि डिस्प्लेसमेंट, तो देखो मैंने बोला कि वो नॉर्थ से साउथ जा रहा है। एक मिनट, हम मैं लिख देता हूँ इसको, आप इधर खड़े हो। अब वो नॉर्थ से साउथ जा रहा है, नॉर्थ से साउथ मतलब नॉर्थ इधर है और साउथ इधर है, तो वो नॉर्थ से साउथ जा रहा है, मतलब वो ऐसे जा रहा है, तो उसका फिक्स डायरेक्शन है। नॉर्थ से साउथ जाने में मान लो उसने 5 मीटर चला, ठीक है, नॉर्थ से साउथ जाने में अगर वो 5 मीटर चला तो मैं उसको बोलूँगा कि 5 मीटर नॉर्थ टू साउथ, समझ रहे हो, 5 मीटर नॉर्थ टू साउथ। लेकिन अगर मेरे को बोलना है कि उसने डिस्टेंस कवर किया है तो मैं सिर्फ 5 मीटर लिखूंगा, सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखूंगा। और यहाँ पर जब मैं मैग्नीट्यूड लिख रहा हूँ तो उसके साथ साथ मैं डायरेक्शन भी बता रहा हूँ। देखो north to south, north to south, और यहाँ पर देखो मैं सिर्फ 5 मीटर लिख रहा हूँ तो मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड बता रहा हूँ, और यहाँ पर मैग्नीट्यूड के साथ साथ ये मैग्नीट्यूड है, ये क्या है, मैग्नीट्यूड है। मैग्नीट्यूड के साथ साथ मैं डायरेक्शन भी बता रहा हूँ कि वो नॉर्थ टू साउथ में जा रहे हैं। तो ये होता है Scalar क्वांटिटी जिसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, सिर्फ नंबर होता है। और Vector क्वांटिटी कौन सा होता है, तो Vector क्वांटिटी वो क्वांटिटी होता है जिसके पास मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होता है, ठीक है। अब तो इसका एग्जांपल्स हम लोग कुछ लिख लेते हैं। तो मुझे बताओ कि डिस्टेंस क्या होगा, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस के पास सिर्फ मैग्नीट्यूड है, इसलिए जो डिस्टेंस होगा वो होगा Scalar क्वांटिटी, ठीक है, वो क्या होगा, वो होगा Scalar क्वांटिटी। और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, क्योंकि हम लोग डिस्प्लेसमेंट बताते टाइम हम लोग उसको ये भी बता रहे हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो 5 मीटर नॉर्थ टू साउथ, हम लोग उसका डायरेक्शन भी फिक्स करें। डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन फिक्स है, अगर वो इस डायरेक्शन में चल रहा है तो वो डिस्प्लेसमेंट करने के लिए उसी डायरेक्शन में चलेगा, फिर वो वापस मुड़ेगा नहीं, फिर वो ऊपर जाएगा नहीं, फिर वो नीचे जाएगा नहीं। डिस्प्लेसमेंट का जो डायरेक्शन है वो फिक्स है, लेकिन डिस्टेंस का जो डायरेक्शन है वो फिक्स नहीं है। तो इसका एग्जाम्पल क्या होगा Vector क्वांटिटी का, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट। तो क्या सिर्फ ये दो ही क्वांटिटी है क्या जो Scalar और Vector है? नहीं, ऐसा नहीं है, बहुत सारे क्वांटिटीज हैं। अभी आपने सिर्फ डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट पढ़ा है तो उसका एग्जांपल देकर के मैंने आप लोग को Scalar क्वांटिटी और Vector क्वांटिटी बताया है। एक बार आप इसको देख लीजिए, अच्छे से नोट कर लीजिए। अच्छा, तो इसके और कौन कौन से एग्जाम्पल हैं तो ध्यान से देखना। अभी हम लोगों ने Speed and Velocity पढ़ा नहीं है, लेकिन जो स्पीड है वो भी Scalar क्वांटिटी है। इस अगले लेक्चर में हम लोग Speed and Velocity ही पढ़ने वाले हैं, कंप्लीट स्टडी करने वाले हैं। उस वीडियो लेक्चर को अटेंड जरूर करना। और जो वेलोसिटी है वो भी इधर आएगा, Acceleration भी जो है वो इधर आएगा। Acceleration भी हम लोग complete study speed and velocity के बाद करने वाले हैं। और क्या होगा, तो देखो आप लोग ने मास सुना रहेगा, मास वजन, द्रव्यमान, वेट, ठीक है, मास, वो वन मैन आर्मी वाला मास नहीं, मास वजन, ठीक है। तो मुझे बताओ, अगर मैं बोलता हूं कि मेरा मास, मेरा वेट, मेरा द्रव्यमान 50 किलोग्राम है, तो मुझे बताओ मैं सिर्फ 50 किलोग्राम ही बताता हूं कि उसके साथ साथ मैं और भी कुछ बताता हूं? जब मैं ये बोलता हूं कि मेरा वेट 50 किलोग्राम है तो मैं उस टाइम पे क्या बताता हूं? मैं उस टाइम पे सिर्फ मेरा वेट ही बताता हूं ना, उस टाइम पे मैं सिर्फ मेरा मास ही बताता हूं। तो मैं कभी ऐसा बताता हूं क्या कि my mass is 50 kg towards north towards east, ऐसा मैं कुछ बताता हूँ? नहीं, मैं कभी भी उसमें डायरेक्शन लेता ही नहीं हूँ। मेरे को अगर से बोलना है कि मेरा मास इतना kg है तो मैं सिर्फ मेरा मैग्नीट्यूड ही लेता हूँ, डायरेक्शन नहीं लेता हूँ। तो मास में क्या आ रहा है? मास में सिर्फ मैग्नीट्यूड ही आ रहा है, तो इसलिए जो मास होगा वो भी क्या होगा? Scalar क्वांटिटी होगा। आप लोग को ये Scalar और vector समझ गया, ठीक है, अच्छी बात है अगर आपको समझ गया हो तो। इसके बाद और भी हम लोग पढ़ते जाएंगे तो उसमें हम लोग देखेंगे कौन कौन से Scalar और vector क्वांटिटी होते हैं। अभी ये Scalar और vector इतना ही नहीं है, लेकिन इस टाइम पे आप लोग को इतना ही पढ़ना है। बाकी आगे का और जैसे जैसे आते जाएंगे वैसे ही Scalar और vector आप लोग और अच्छे से पढ़ते जाओगे, ठीक है। अभी सिर्फ इसका इतना समझ के रखो कि जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात होगी Scalar क्वांटिटी, जिसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन की बात होगी Vector क्वांटिटी। अभी आपको सिर्फ इतना ही समझना है, ठीक है। तो I hope आपको आज का वीडियो लेक्चर समझा होगा। फिर भी अगर इसमें आपको कोई भी डाउट आता है, हल्का सा भी डाउट आता है, आप फ्री हो कमेंट सेक्शन में पूछने के लिए, मैं आपको आंसर ज़रूर करूंगा, आपको आंसर ज़रूर दूंगा और आपका जो डाउट है वो ज़रूर क्लियर करूंगा, ठीक है। इस वीडियो लेक्चर को ज़रूरतमंद स्टूडेंट्स तक ज़रूर पहुंचा देना। Thank you so much. अगले बार ज्वाइन ज़रूर होना स्पीड एंड किधर गया वेलोसिटी पढ़ने के लिए, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में।